नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है pawan mishra। PkHindiGyanBook video देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। तो दोस्तों आज की इस वीडियो में आप सीखेंगे कि कैसे आप क्रिएटर स्टूडियो बेटा वर्जन जो यूट्यूब का है उसे कैसे आप बहुत ही इजीली अपने मोबाइल फ़ोन से यूज कर सकते हैं। जी हाँ दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं आपको यही बताने वाला हूँ। तो दोस्तों जैसा कि आप लोग जानते हैं कि 2019 लग चुका है, तो दोस्तों हो सकता है अब जल्द ही किसी ना किसी दिन ये जो क्लासिक वर्जन है इसे हो सकता है यहाँ से हटा दिया जाए, तो आपको जो बेटा वर्जन है यूट्यूब का क्रिएटर स्टूडियो उसे ही यूज करना पड़े। तो दोस्तों इसके लिए आपको अभी से प्रैक्टिस करते रहना है, नहीं तो आपको बाद में परेशानी होगी। तो चलिए दोस्तों देखते हैं कि कैसे आपको इसे यूज करना है। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों यूट्यूब का creator studio beta version use करने के लिए आप जब क्लासिक वर्जन ओपन करेंगे तो यहाँ पर आपको ऊपर एक ऑप्शन ये दिखाई देगा ट्राई स्टूडियो बेटा। इस पर आपको सिंपली जो ये ब्लू कलर में दिखाई दे रहा है सिंपली इस पर क्लिक कर लेना है। तो चलिए मैं यहाँ पर सबसे पहले क्लिक कर देता हूँ। जैसे ही मैं क्लिक करता हूँ तो यहाँ पर दोस्तों ये थोड़ा जो है नेटवर्क प्रॉब्लम चल रहा है, तो ये कुछ इस तरह से ओपन हो जाता है जो इसका डैशबोर्ड है। यहाँ पर देख सकते हैं। तो जो वीडियो आपने लास्ट में अपलोड किया होगा वो वीडियो यहाँ पर दिखाई देगा। इसके बाद दोस्तों ये यूट्यूब का जो है न्यूज़ यहाँ पर दिखाई दे रहा है। यहाँ पर आप इसके बाद आपको यहाँ पर जो है आपके सब्सक्राइबर्स शो करेंगे कि आपके कितने सब्सक्राइबर्स हैं, और फिर यहाँ पर नीचे आएंगे तो यहाँ पर वॉच टाइम और व्यू यहाँ पर जो है दिखाई देंगे। तो इस तरह से दोस्तों आपका ये डैशबोर्ड कुछ इस तरह से दिखाई देगा। इसके बाद दोस्तों अभी आप यहाँ पर अपना जो लास्ट में आपने जो वीडियो अपलोड किया है तो यहाँ पर देख सकते हैं इसमें वॉच टाइम मिनट कितना है, कितने परसेंट है, और यहाँ पर व्यू जो है यहाँ पर देख सकते हैं। और दोस्तों यहाँ पर एवरेज व्यू जो है डायरेक्शन यहाँ पर देख सकते हैं। और यहाँ पर दोस्तों देख सकते हैं गो टू वीडियो एनालिटिक्स, मतलब यहाँ पर क्लिक करके आप इस वीडियो का एनालिटिक्स जो है देख सकते हैं। और दोस्तों यहाँ पर व्यू कमेंट, यहाँ पर क्लिक करके आप कमेंट देख सकते हैं। तो दोस्तों ये तो रहा डैशबोर्ड जो है इसका। इसके बाद दोस्तों अब आते हैं जो सेकंड वाला ऑप्शन है वीडियो का, सिंपली आपको इस पर क्लिक कर देना है। दोस्तों यहाँ पर बहुत कुछ जो है चेंजेस नहीं किया गया है, जो ऑप्शंस हैं वो सेम ही हैं। दोस्तों यहाँ पर केवल जो चेंज किया गया है वो इसका केवल लुक चेंज किया गया है, विशेष करके यहाँ पर बहुत सारी चीज़ें जो हैं उसे चेंज नहीं किया गया है, जो ऑप्शंस हैं उन्हें चेंज यहाँ पर नहीं किया गया है। तो देखिए दोस्तों जब वीडियो पर आप क्लिक करते हैं तो अगर आप लाइव जाना चाहते हैं तो यहाँ पर जो अपलोड के राइट में आपको लाइव का बटन है, इस पर क्लिक करके आप लाइव जा सकते हैं।
और दोस्तों यहाँ पर जब अपलोड पर आएंगे तो यहाँ पर दोस्तों आपको जो है वीडियो यहाँ पर जितने भी आपने अपलोड किए होंगे वो सभी दिखाई देंगे। तो मैं यहाँ पर जूम आउट कर देता हूँ। इसके बाद दोस्तों यहाँ पर देख सकते हैं ये जो वीडियो है यहाँ पर जब राइट में आप क्लिक करेंगे इस तरह से, तो सॉरी दोस्तों यहाँ पर मैं इसे क्लोज कर देता हूँ। यहाँ पर जब क्लिक करेंगे किसी वीडियो के राइट में तो यहाँ पर ये थ्री डॉट दिखाई देंगे। तो जब आप इस पर क्लिक करेंगे तो यहाँ से एडिट टाइटल एंड डिस्क्रिप्शन यहाँ से एडिट कर सकते हैं, गो शेयरेबल लिंक यहाँ पर शेयर कर सकते हैं और प्रमोट का यहाँ ऑप्शन है, डाउनलोड कर सकते हैं। और अगर आप दोस्तों वीडियो डिलीट करना चाहते हैं तो ये जो लास्ट वाला ऑप्शन है सिंपली आप इस पर क्लिक करके डिलीट कर सकते हैं। और दोस्तों जब आप इधर को स्क्रॉल करेंगे तो यहाँ पर आप देख सकते हैं दोस्तों, मैं यहाँ पर थोड़ा जूम आउट करके आपको दिखा रहा हूँ। दोस्तों यहाँ पर आपको विजिबिलिटी में यहाँ पर आप पब्लिक रखना चाहते हैं, देखिए मेरे सभी वीडियो पब्लिक हैं, यहाँ पर आप प्राइवेट या अनलिस्टेड कर सकते हैं। और दोस्तों यहाँ पर जब आप जो दूसरा ऑप्शन है ये है डेट का, किस किस डेट में आपने अपलोड किया है वो यहाँ पर दिखाई देगा। और दोस्तों यहाँ पर है व्यूज़, तो यहाँ पर आपके वीडियो पर कितने व्यूज़ आ रहे हैं वो सभी यहाँ पर दिखाई देगा। और यहाँ पर कमेंट दिखाई देगा। इसके बाद दोस्तों यहाँ पर लाइक्स और डिसलाइक्स का जो है एवरेज यहाँ पर दिखाई देगा। तो यहाँ पर दोस्तों आपको कोई प्रॉब्लम की बात नहीं है, बहुत ही आसानी से ये चीज़ें आप समझ सकते हैं और यूज कर सकते हैं। अब दोस्तों इधर आप आएंगे तो यहाँ पर सभी वीडियो के जो है लेफ्ट में आपको एक ये डिब्बे का आइकन दिखाई दे रहा है। तो जब आप इस पर क्लिक कर देंगे तो इसके बाद आपको ये एरो का आइकन यहाँ पर दिखाई देगा, इस पर आपको क्लिक कर लेना है। इस पर क्लिक करके टाइटल एडिट कर सकते हैं, डिस्क्रिप्शन, टैग्स, विजिबिलिटी और कम्युनिटी जो है यहाँ पर आपका ऑप्शन मिल जाता है। यहाँ पर कैटेगरी, कमेंट्स और एम्बेडिंग वीडियो आप किसी वेबसाइट पर जो पहले वाले क्लासिक वर्जन में है वही इसमें भी सभी चीज़ें दिखाई गई हैं। यहाँ पर लाइसेंस एंड राइट्स मैनेजमेंट और रिकॉर्डिंग डेट यहाँ पर और यूजर रेटि-, रेटिंग्स और यहाँ पर वीडियो लैंग्वेज, यहाँ पर आप वीडियो लैंग्वेज जो है वो चेंज कर सकते हैं। अब दोस्तों यहाँ पर मैं इसे यहाँ पर जब क्लिक करेंगे दोस्तों ये वाला देख सकते हैं फिल्टर पर, तो यहाँ पर टाइटल, डिस्क्रिप्शन और व्यूज़, ये दो तीन ऑप्शंस आपको मिल जाएंगे। इसके बाद दोस्तों अगर आप अपने किसी वीडियो को एडिट करना चाहते हैं, जैसे इसमें अगर आप लगाना चाहते हैं जो है i card लगाना चाहते हैं या फिर एंड स्क्रीन यूज करना चाहते हैं या फिर वीडियो जो है पूरा एडिट करना चाहते हैं, दोस्तों इस जो है ये बेटा वर्जन में आपको वीडियो एडिट का भी एक ऑप्शन मिल गया है जो कि बहुत ही अच्छा है। तो आपको सिंपली वीडियो के थंबनेल पर क्लिक कर लेना है। चलिए मैं यहाँ पर आपको क्लिक करके दिखा देता हूँ। दोस्तों ये वीडियो थोड़ा लंबा हो सकता है, पर जो मैं जानकारी आपको बताने वाला हूँ ये बहुत ही इम्पोर्टेंट है, जिसे आपके लिए जानना ज़रूरी है। दोस्तों यहाँ पर देख सकते हैं ये जो रहा टाइटल और फिर डिस्क्रिप्शन और नीचे आपको टैग्स मिल जाता है। और यहाँ पर दोस्तों कस्टम थंबनेल का ऑप्शन है। और इसके बाद दोस्तों यहाँ पर पब्लिक और एंड्रॉयड यहाँ पर जो है ये मिल जाता है जो है प्लेलिस्ट। इसके ऊपर आपको यहाँ पर यूआरएल मिल जाता है। तो अब मैं यहाँ पर आपको दिखा देता हूँ कुछ। यहाँ पर एडवांस सेटिंग्स पर क्लिक कर सकते हैं। एडवांस में जो भी आप सेट करना चाहते हैं, जो कि आपको क्लासिक वर्जन में मिल रहा था, वही सारे फीचर्स आपको यहाँ भी मिल रहे हैं। इसके बाद दोस्तों मैं यहाँ से बेसिक पर कर देता हूँ। फिर यहाँ पर दोस्तों आप वीडियो को अगर एडिट करके आप इसमें I card वगैरह लगाना चाहते हैं तो इसके लिए यहाँ पर ये वाला जो थर्ड वाला आइकन है इस पर सिंपली क्लिक कर लेना है। जैसा कि मैं यहाँ पर क्लिक कर देता हूँ तो यहाँ पर ये एडिटिंग का जो है टैब ओपन हो जाता है। यहाँ पर ये जो है मॉनिटर है, इसका जो स्क्रीन यहाँ पर दिखाई देगी। फिर दोस्तों यहाँ पर आप अगर एंड स्क्रीन यूज करना चाहते हैं तो दोस्तों यहाँ पर जो थर्ड वाला ऑप्शन आपको दिखाई दे रहा है, यहाँ पर जो ये थ्री लाइन आपको दिखाई दे रही है, सॉरी दोस्तों थ्री डॉट, इस पर सिंपली क्लिक कर लेना है। इसके बाद अप्लाई टेम्पलेट पर क्लिक कर देना है। तो चलिए मैं यहाँ पर क्लिक कर देता हूँ। तो दोस्तों यहाँ पर देख सकते हैं जिस तरह से आपको क्लासिक वर्जन में टेम्पलेट मिलते थे उसी तरह से आपको यहाँ भी टेम्पलेट मिल जाते हैं। तो आप जिसे चाहें अप्लाई कर सकते हैं। और दोस्तों यहाँ पर अगर अपने वीडियो पर ब्लर करना चाहते हैं तो ये यहाँ पर नीचे आपको ये भी ऑप्शंस मिल जाता है। और दोस्तों आप यहाँ पर ऐड कार्ड पर जो सेकंड वाला ऑप्शन है इस पर क्लिक करके आपका यहाँ पर I card जो है ऐड कर सकते हैं दोस्तों। इसके बाद दोस्तों अब चलिए मैं यहाँ से बैक कर लेता हूँ। तो यहाँ से मैं बैक, बैक कर लिया मैंने यहाँ पर। तो थोड़ा मैं यहाँ पर वेट कर लेता हूँ, ये थोड़ा नेटवर्क प्रॉब्लम चल रहा है दोस्तों, जो कि मैंने ऑलरेडी बताया हुआ है आपको। तो इसके बाद दोस्तों यहाँ पर जो थर्ड वाला ऑप्शन है एनालिटिक्स पर क्लिक कर देना है। तो यहाँ से आप जिस तरह से क्लासिक वर्जन में एनालिटिक्स देखते थे उसी तरह से आपको यहाँ भी दिखाई देगा। तो यहाँ पर दोस्तों केवल लुक चेंज किया गया है दोस्तों, बाकी सारा जो कुछ है वो सेम वही है, सारे ऑप्शंस वही वाले हैं जो क्लासिक वर्जन में आपको मिलते थे। यहाँ पर दोस्तों वॉच टाइम मिनट्स यहाँ पर दिखाया गया है, फिर आपको व्यूज दिखाया गया है, फिर यहाँ सब्सक्राइबर्स और यहाँ पर योर, जो है रेवेन्यू, तो यहाँ पर ये सब दिखाया गया है। यहाँ पर टॉप वीडियो जो वहाँ पर दिखाए जाते हैं वही यहाँ पर भी आपको मिल जाता है। और यहाँ पर लेटेस्ट एक्टिविटी का ऑप्शन मिल जाता है और यहाँ पर दोस्तों अपलोडिंग लाइव यहाँ पर सारा सिस्टम जो है दिखाई दे रहा है। तो और इसके ऊपर आपको बहुत सारे ऑप्शंस मिल जाते हैं। रेस्ट व्यूअर्स, इस पर क्लिक करके भी आप यहाँ पर देख सकते हैं, जो कि ये लुक भी अच्छा लगता है दोस्तों। इसके बाद जो थर्ड वाला ऑप्शन है यहाँ पर इंटरेस्ट व्यूअर्स, यहाँ पर इंटरेस्ट व्यूअर्स पर यहाँ पर देख सकते हैं। इसके बाद यहाँ पर आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पर बिल्ड ऑन ये है, यहाँ जो ये ऑप्शंस मिल रहा है यहाँ पर भी आप देख सकते हैं कि कौन-कौन देख रहा है, आपका वीडियो कहाँ कहाँ पर देखे जा रहे हैं, किस किस कंट्री में। और यहाँ पर दोस्तों आप क्लिक करके लाइफ टाइम पर भी सेट कर सकते हैं, जो भी चाहें यहाँ पर पूरा डिटेल्स यहाँ से देख सकते हैं। इसके बाद दोस्तों कमेंट पर क्लिक करके आप अपने वीडियो के जितने भी चैनल के कमेंट हैं वो यहाँ पर आप देख सकते हैं। तो यहाँ पर दोस्तों थोड़ा वेट करते हैं। देखिए दोस्तों यहाँ पर सभी कमेंट जो हैं ओपन हो जाते हैं, तो आप यहाँ से कमेंट मैनेज कर सकते हैं। इसके बाद दोस्तों जो ये वाला ऑप्शन है फोर नंबर पर, इस पर क्लिक करके आप यहाँ पर जो है दोस्तों मैं क्लिक कर देता हूँ तो यहाँ पर थोड़ा लोडिंग ले रहा है, थोड़ा वेट कर लेते हैं दोस्तों। तो दोस्तों जैसे ही मैंने इस वाले आइकन पर क्लिक किया तो यहाँ पर देख सकते हैं आपके वीडियो सभी यहाँ पर शो करेंगे। यहाँ पर डिस्क्रिप्शन और थंबनेल वगैरह सभी चीज़ें, यहाँ पर टाइटल सभी चीज़ें दिखाई देंगी। इसके बाद दोस्तों मैं यहाँ पर थोड़ा इधर देखता हूँ, यहाँ पर देखिए ये एरो का आइकन है, इस पर क्लिक करके आप अपनी जो है वीडियो का लैंग्वेज सिलेक्ट कर सकते हैं। यहाँ से दोस्तों जो भी लैंग्वेज आपको चाहिए वो अपने वीडियो में आप ऐड कर सकते हैं। तो मैं यहाँ पर अभी लैंग्वेज सिलेक्ट करने वाला नहीं हूँ, केवल दोस्तों मैं आपको दिखा रहा हूँ कि इसमें क्या-क्या फीचर्स हैं। अपलोड डेट यहाँ पर वही सारा सिस्टम दिया हुआ है जो कि मैंने अभी बताया है आपको। फिर दोस्तों यहाँ पर आपको सेकंड वाला ऑप्शन मिल जाता है ड्राफ्ट का, यहाँ पर क्लिक कर सकते हैं। फिर आप आपको कम्युनिटी का ऑप्शंस मिल जाता है और दोस्तों यहाँ पर पब्लिशेड का ऑप्शंस मिल जाता है। तो दोस्तों यहाँ पर जो आपको ऑप्शंस क्लासिक वर्जन में मिलते थे सेम वही ऑप्शंस आपको यहाँ पर मिल रहे हैं। अब चलिए दोस्तों जो लास्ट वाला ऑप्शन है मैं इस पर क्लिक करके आपको दिखा देता हूं। तो दोस्तों यहाँ पर जो प्रॉब्लम आपको आ रही है वो यहाँ पर आ रही है दोस्तों। जैसे अगर हम यहाँ से प्लेलिस्ट पर क्लिक करते हैं या फिर यहाँ पर मोर पर क्लिक करते हैं तो ये ऑप्शंस मोबाइल फ़ोन में काम नहीं कर रहा है। देखिए मैं प्लेलिस्ट पर या लाइव स्ट्रीमिंग पर क्लिक कर देता हूँ। देखिए दोस्तों यहाँ पर मैंने लाइव स्ट्रीमिंग पर क्लिक किया तो यहाँ पर ये ऑप्शंस जो है काम नहीं कर रहा है। तो दोस्तों यहाँ पर आपको मोबाइल से यूज करने में अभी थोड़ी प्रॉब्लम आएगी, तो आप पीसी पर यूज कर सकते हैं, ट्राई कर सकते हैं। अब दोस्तों मैं इस वाले ऑप्शन पर देखिए क्लिक करके फिर से मैं यहाँ पर ऑडियो लाइब्रेरी पर क्लिक करता हूँ, फिर भी यहाँ पर ये ओपन नहीं होता है। तो दोस्तों अब आप सोचेंगे कि यहाँ पर जो क्लासिक वर्जन में बहुत सारे ऑप्शंस थे वो कहाँ पर हैं। तो दोस्तों इसके लिए आपको यहाँ पर नीचे आना पड़ेगा, क्योंकि दोस्तों अभी जो क्लासिक वर्जन में बाकी सारे फीचर्स हैं वो अभी यहाँ पर बेटा वर्जन्स में अभी जो है इनबिल्ड नहीं किए गए हैं, इसलिए आपको यहाँ पर उनका यूज करने के लिए ये सेटिंग्स है नीचे, इस पर क्लिक कर लेना है। सेटिंग्स पर क्लिक करते ही दोस्तों एक एक पॉपअप विंडो आपके सामने ओपन हो जाएगा। तो यहाँ पर दोस्तों अदर सेटिंग्स पर आप क्लिक कर सकते हैं। इसके बाद देखिए दोस्तों एडवांस चैनल सेटिंग्स पर क्लिक कर लेना है। तो जैसे ही क्लिक करेंगे तो ये मूव कर देगा उसी जो है क्लासिक वर्जन पर, तो आप वहाँ से जो है वो से सारी सेटिंग्स कर सकते हैं। पर दोस्तों यहाँ पर मोबाइल से करने में थोड़ी प्रॉब्लम आ रही है, तो आपको इसे पीसी पर ही करना होगा। अब दोस्तों अगर आप दोबारा से क्लासिक वर्जन यूज करना चाहते हैं तो यहाँ पर मैं आपको जूम करके दिखा देता हूँ। यहाँ पर मैं जूम कर देता हूँ, फिर आप देख सकते हैं जो है क्रिएटर स्टूडियो क्लासिक, इस पर चेक मार्क करके और नीचे सेव पर क्लिक कर देना है। और फिर मैं यहाँ से बैक कर लेता हूँ। ये अब जो है क्लासिक वर्जन मैंने सेव कर दिया है। तो दोस्तों वैसे तो आपको जो है यूट्यूब का क्रिएटर स्टूडियो जो क्लासिक वर्जन है यूज करने में बहुत ही इजी लगता होगा, पर दोस्तों धीरे-धीरे आप ट्राई करते रहिए, क्योंकि दोस्तों हो सकता है बहुत जल्द ही ये जो यूट्यूब का क्लासिक वर्जन है इसे हटा दिया जाए, तो आपको जो है यूट्यूब का क्रिएटर स्टूडियो बेटा वर्जन ही यूज करना पड़े, तो आपको बहुत बड़ी समस्या आ सकती है आपको वीडियो अपलोड करने में या फिर इसे यूज करने में। तो जब आप ट्राई करते रहेंगे तो आपको ये सारी प्रॉब्लम नहीं आएंगी और आप इजीली अपने वीडियो को अपलोड कर सकेंगे और सारी चेंजिंग जो है सेटिंग्स कर पाएंगे अपनी जो है यूट्यूब चैनल पर। तो दोस्तों ये जो यूट्यूब का बेटा वर्जन है जैसे ही अपडेट किया गया है, इसी तरह से दोस्तों आपने देखा होगा बहुत सारी वेबसाइटों पर जो है अपडेटिंग की जाती है, इसी तरह से एप्लीकेशन अपडेट किए जाते हैं। इसी तरह से यूट्यूब ने भी अपने क्रिएटर स्टूडियो को अपडेट करके दोस्तों इसे क्रिएटर स्टूडियो बेटा वर्जन में जो है कन्वर्ट किया गया है लगभग। तो आप इसे बहुत ही ईजिली यूज कर सकते हैं। तो दोस्तों अगर आपको ये जो है यूट्यूब का क्रिएटर स्टूडियो बेटा वर्जन से रिलेटेड कोई सवाल है तो आप कमेंट कर लीजिएगा, मैं आपके कमेंट का जवाब ज़रूर दूंगा दोस्तों। और दोस्तों अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। और दोस्तों अगर हमारे वीडियो देखना आप पसंद करते हैं तो दोस्तों चैनल को अगर आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबा दीजिएगा ताकि हमारे वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। तो दोस्तों अभी के लिए इतना ही, जल्द ही हाजिर होंगे इसी तरह की इंटरेस्टिंग टेक्नोलॉजी वीडियो के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।